उत्तर प्रदेश के लखनऊ में मोहित पांडे की लॉकअप के अंदर मौत हो गई और जिसको लेकर के अब CCTV फुटेज सामने आया है। यह CCTV फुटेज अपने आप में बहुत सारे सवाल खड़े कर रहा है। परिवार के लोग आज सड़क पर उतर आए और मंत्री जी की कोठी के सामने शव को रख करके धरना देने का काम किया। और उसके बाद पता है क्या हुआ? उसके बाद भाजपा के विधायक मौके पर पहुंचे और भाजपा के विधायक ने आर्थिक सहायता देने का काम किया मोहित पांडे को। लेकिन आप चौंक जाएंगे, आर्थिक सहायता कितने रुपए की दी? सिर्फ एक लाख रुपए का चेक। पुलिस लॉकअप के अंदर मौत हुई है, सवाल पुलिस पर उठ रहे हैं और CCTV फुटेज में अपने आप में बहुत सारी चीजें निकल करके सामने आई है जो मैं आपको आगे दिखाने वाला हूं। कैसे तड़प तड़प करके वो आदमी मरा है। लेकिन भाजपा का विधायक आर्थिक सहायता के नाम पर एक लाख रुपए की रकम देता है। क्या होता है एक लाख रुपए? और इससे भी बड़ी बात आप सुनकर के हैरान रह जाएंगे, ये जो झगड़ा हुआ जिसकी वजह से मोहित पांडे को पुलिस को गिरफ्तार करना पड़ा, उसको लॉकअप के अंदर डालना पड़ा, उसकी वजह मात्र छह सौ रुपए थे। मात्र छह सौ रुपए को लेकर के एक झगड़ा हुआ, छह सौ रुपए के लेन देन को लेकर के एक झगड़ा हुआ और जिसके बाद में मोहित पांडे को पुलिस उठा करके लॉकअप में ले बंद कर देती है। उसका भाई आता है रात को दस बजे, मोहित पांडे को लॉकअप में बंद किया, रात को ग्यारह बजे उसका भाई उसको पूछने के लिए थाने में पहुंचता है, उसको भी वहीं पर बैठा लेते हैं और उसके बाद में मोहित पांडे के मरने की खबर जो है घर पहुंचती है। तो सबसे पहले आप जरा ये CCTV फुटेज देखिए, ये CCTV फुटेज देखिए और CCTV फुटेज में आपको दिखाई दे रहा है कि लॉकअप के अंदर कई सारे वहां पर लोग बंद हैं और इस CCTV फुटेज में जो आपको लेटा हुआ शख्स दिखाई दे रहा है, ये लेटा हुआ शख्स मोहित पांडे बताया जा रहा है और मोहित पांडे वहां पर कुछ देर लेटा रहता है और उसके बाद में मोहित पांडे की अचानक से तबीयत खराब होने लगती है। बाकी तमाम लोग बैठे हुए थे लेकिन मोहित पांडे लेटा हुआ था। क्या पुलिस ने इतनी मार मारी जिसकी वजह से मोहित पांडे बैठ नहीं पा रहा था? ये मोहित पांडे यहां पर तड़फने लगता है और उसके बाद में उसके बाद में वहां पर मौजूद एक शख्स उसको मदद करने लगता है और दूसरा शख्स दौड़ करके वो पुलिस से गुहार लगाता है कि यहां पर इसकी हालत खराब हो रही है, इसकी तबीयत खराब हो रही है।
अब सवाल यही है कि क्या पुलिस ने समय पर मदद नहीं दी? क्या पुलिस ने बहुत ज्यादा मार मारी जिसकी वजह से उसकी हालत खराब हो गई, उसकी तबीयत बिगड़ गई? अपने आप में यह सवाल जो है खड़े हो रहे हैं। ये CCTV फुटेज बहुत कुछ अपने आप में कह रहा है और परिवार को सड़क पर उतरना पड़ा है। ये CCTV फुटेज जब परिवार ने देखा, जब परिवार ने देखा कि उनका बच्चा लॉकअप के अंदर बिलख रहा है, मात्र 32 साल की उम्र है इसकी, शादीशुदा लड़का है, 32 साल का एक नौजवान, और जो कि स्कूल ड्रेस बेचने का काम करता था, कपड़ा व्यापारी है, मतलब एक छोटा सा अपना काम करके अपना जीवन यापन कर रहा है मोहित पांडे। और सोचिए योगी आदित्यनाथ की पुलिस, उस पर यह सीधे गंभीर आरोप है कि वो एक हत्यारी है और उन्हीं ने हत्या की है। यह गंभीर आरोप योगी आदित्यनाथ की पुलिस पर लग रहे हैं। अब कुछ सीधे सवाल इस घटना को लेकर के उठ रहे हैं और इसके बाद में akhileshyadav की भी प्रतिक्रिया आई है। akhileshyadav कह रहे हैं कि लॉकअप का दूसरा नाम जो है वो कुछ बदल करके और उन्होंने रखा है, सुझाया है। क्या कहा है आगे आपको बताऊंगा, लेकिन पहले सबसे पहले ये बड़ी चीज, बड़ी खबर देखिए। पुलिस का, परिवार का आरोप, पुलिस कस्टडी में मोहित पांडे की मौत हुई है। चिनहट थाने के लॉकअप का सीसीटीवी सामने आया। सीसीटीवी में साफ तस्वीरें दिखाई दे रही हैं। सीसीटीवी घटना को लेकर के बयां कर रहा है दास्ता। लॉकअप में एक युवक दूसरे युवक की पीठ दबाता दिख रहा है। एक युवक लॉकअप से बाहर की ओर देख करके इशारा कर रहा है। सीसीटीवी में दिखा लॉकअप में बंद लोग मदद मांग रहे हैं। क्या लॉकअप में मोहित पांडे की तबीयत बिगड़ी थी? लॉकअप में युवक लॉकअप के गेट पर खड़े होकर के क्या मांग रहा था? तो ये सवाल जो है वो इस घटना को लेकर के खड़े हो रहे हैं। और जो मैंने कहा कि मात्र 600 रुपए को लेकर के ये विवाद हुआ और केवल जो भाजपा के विधायक हैं 1 लाख रुपए की आर्थिक मदद दे रहे हैं। क्या होता है 1 लाख रुपए? पूरी घटना 600 रुपए के लेन देन से शुरू हुई। मोहित और उसके साथी आदेश के बीच में झगड़ा हुआ। आदेश ने पुलिस बुलाई। मोहित जो कि 32 साल का है उसको पुलिस पकड़कर थाने ले गई। भाई शोभाराम छुड़ाने के लिए पहुंचा, जो बड़ा भाई है वो छुड़ाने के लिए वहां पर पहुंचा तो उसे भी लॉकअप में बंद कर दिया गया। शोभाराम ने बताया कि रात में पुलिस ने मोहित और मेरी पिटाई की, जिससे मोहित पांडे की मौत हो गई। इसी बीच में सपा नेत्री पूजा शुक्ला भी घटना का विरोध करने के लिए पहुंच गई। इस बीच सड़क पर बैठ गई और पुलिस ने उनको घसीट कर वहां से हटाया और हिरासत में ले लिया। बीकेटी से भाजपा विधायक योगेश शुक्ला भी मौके पर पहुंचे। उन्होंने माना कि पुलिस की गलती हुई है। अब bjp विधायक गलती मान रहे हैं पुलिस की। परिवार को सीएम योगी से मुलाकात करवाने का आश्वासन भी दिया। उन्होंने मृतक की मां को और पत्नी को 1 लाख रुपए का चेक दिया।
ये समझ से परे की बात है कि एक लाख रुपए का चेक वो किस नाम से दे रहे थे और क्या एहसान करवा रहे हैं वो योगी आदित्यनाथ से मुलाकात करवा करके। योगी आदित्यनाथ को तो अब तक खुद, खुद उनको बुला लेना चाहिए था। योगी आदित्यनाथ को तो खुद जांच के आदेश दे देने चाहिए थे कि आखिरकार ये पूरा थाना कर क्या रहा है, पूरे थाने को सस्पेंड कर देना चाहिए। आप बताइए कि अभी तक थाने, थाने के एसएचओ पर एफआईआर हुई है, चार अन्य पर एफआईआर हुई, लेकिन ये जो घटना है वो ये साफ तौर पर सवाल खड़े कर रही है कि 600 रुपए के लिए एक विवाद हुआ है, एक लेन देन को लेकर के एक विवाद हुआ है, तो आखिरकार आप किसी को उठाकर कैसे ले आए? रात को 10 बजे उठा करके लेकर के आए हैं। ये पूरा घटनाक्रम आप देखिए, ये पूरा घटनाक्रम आपके सामने है और इसमें दिखाई दे रहा है कि 25 अक्टूबर को रात 8 बजे पुलिस को झगड़े की सूचना मिली। रात 9 बजे पुलिस ने मोहित पांडे को हिरासत में लिया। रात 10 बजे मोहित पांडे को थाने पर लाया गया। रात 11 बजे भाई शो-, शोभाराम थाना पहुं-, थाने पहुंचा, उसे भी बैठा लिया गया। 26 अक्टूबर को अगले दिन दोपहर 3 बजे मोहित की मौत की सूचना आई। शाम 4 बजे परिजन लोहिया अस्पताल पहुंचे। शाम 5 बजे सड़क पर जाम करके हंगामा करने लगे। शाम 6 बजे पुलिस ने सभी को समझा करके अस्पताल ले जाया गया और रात 9 बजे एक बार फिर से सभी सड़क पर उतर आए। रात ग्यारह बजकर के पैंतालीस मिनट पर इंस्पेक्टर के साथ अन्य 5 के खिलाफ मुकदमा दर्ज और आज यानी 27 अक्टूबर को घटना के 3 CCTV फुटेज जारी किए गए। अभी CCTV फुटेज अपने आप में बहुत कुछ कहते हैं कि आखिरकार किस तरीके से पूरा, पूरी घटना हुई है। भाई बोला लॉकअप में ही भाई की मौत हो गई। मोहित पांड-, मोहित पांडे की मौत के बाद उसके साथ में हिरासत में लिए गए भाई शोभाराम को पुलिस ने छोड़ दिया। शोभाराम का कहना है कि पुलिस ने मुझे और मोहित को शुक्रवार 9 बजे साथी से झगड़े के बाद गिरफ्तार किया था। रात में पुलिस ने जब हिरासत में लिया तभी से जमकर के मारपीट शुरू कर दी। मेरे सामने भाई को पीटा जा रहा था, मैं देख करके भी उसे बचा नहीं सका। वह तेज तेज चीख रहा था, बोल रहा था कि दरवाजा खोल दो नहीं तो मैं मर जाऊंगा। फिर भी पुलिस वाले कुछ भी सुनने को तैयार नहीं थे। भाई ने लॉकअप में ही दम तोड़ दिया और इसके बाद में पुलिस उसे हॉस्पिटल ले गई। सवाल यह है कि इसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट जब सामने आएगी तब पता चलेगा कि क्या वाकई पुलिस की मौत से, पुलिस की मार से मौत हुई है या कोई सामान्य तरीके से जो है उसकी मौत हुई है, ये तब पता चलेगा। लेकिन एक सवाल तो उठता होगा, आपके जहन में भी आता होगा कि 600 रुपए के लेन देन को लेकर के अगर आपका किसी के साथ झगड़ा हो जाए और कोई फोन करके पुलिस को बुला ले और आपको पुलिस घर से उठा ले जाएगी, सोचिए जरा इस बात को। मतलब कहीं पर जो है वो दुष्कर्म किया जाता है, कहीं पर कुछ और घटना होती है जिसको लेकर के चक्कर काटने पड़ते हैं, जिसको लेकर के कई बार थानों में जाते हैं तो पुलिस वाले कहते हैं कि चल चल बहुत तेरे जैसी बहुत आती हैं, तू किसी को ब्लैकमेल कर रही होगी, लड़कियों को भगा देते हैं, एफआईआर नहीं करते हैं वहां पर। और यहां पर आखिरकार क्या वजह थी, पुलिस को स्पष्ट करना चाहिए। akhileshyadav इस मामले को लेकर के क्या कह रहे हैं, उन्होंने ट्वीट किया। akhileshyadav ने लिखा कि उत्तर प्रदेश की राजधानी में पिछले 16 दिन में पुलिस हिरासत में मौत या हत्या पढ़ा जाए का दूसरा समाचार मिला है। नाम बदलने में माहिर सरकार को अब पुलिस हिरासत का नाम बदल करके अत्याचार गृह रख देना चाहिए। पीड़ित परिवार की हर मांग पूरी की जाए, हम उनके साथ में हैं। वहीं congress नेता सुरेंद्र राजपूत ने लिखा है, कस्टडी में मोहित पांडे की मौत हुई, लॉकअप का वीडियो देख लीजिए, क्या कोई शक है। वहीं एबीपी न्यूज के पत्रकार संजय त्रिपाठी जो कि लखनऊ कवर करते हैं, उन्होंने लिखा है, वायरल वीडियो लखनऊ पुलिस की कस्टडी में मारे गए मोहित पांडे से जुड़ा हुआ बताया जा रहा है। इसमें लखनऊ पुलिस की संवेदनशीलता साफ दिखाई देखने को मिल जाएगी। मोहित के साथ में हवालात में बंद लोग उसकी तकलीफ को देख करके मदद की गुहार लगाते रहे, लेकिन किसी के कानों में जूं तक नहीं रहेंगी। अब यही तो सवाल है कि जब किसी के साथ में लॉकअप में उसकी तबीयत बिगड़ती है तो कोई मदद के लिए क्यों नहीं आता, और उसकी जो तबीयत बिगड़ी उसकी वजह क्या है? क्या उसको अचानक से कोई दौरा आया या उसको इतना भयंकर तरीके से मारा गया कि एक शरीफ आदमी समझ ही नहीं पाया कि उसके साथ क्या हुआ है? और अभी तक मोहित पांडे का कोई ऐसा आपराधिक बैकग्राउंड भी नहीं दिखा है, क्योंकि कल की घटना है, 24 घंटे बीत चुके इस घटना को, लेकिन अभी तक कहीं पर मैंने ऐसा कोई खबर नहीं देखी है कि मोहित पांडे को लेकर के कोई खबर बताई जा रही हो, पुलिस की तरफ से कहा जा रहा हो कि इस मामले में पहले भी उसके खिलाफ कुछ एफआईआर थी या किसी और अन्य मामले में उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है, कोई बहुत शातिर अपराधी था वो, ऐसा तो कहीं नहीं देखने को मिला। अगर एक कोई सामान्य इंसान है तो पुलिस उसके साथ में ऐसा व्यवहार कैसे कर सकती है? या फिर आप इस बात को भूल गए हैं कि पुलिस वो रक्षक है, वो भक्षक नहीं है, वो लोगों की सहायता करने के लिए है, लोगों को मारने के लिए नहीं है। लेकिन बस वही है कि हम एनकाउंटर, हाफ एनकाउंटर और बुलडोजर पुलिस हैं, बुलडोजर सरकार है, हम चाहे जिसके मर्जी ऊपर कुचल देंगे, कोई सवाल नहीं करेगा। और अभी तक मुसलमानों, कभी यादवों का नंबर, कभी किसी का नंबर, कभी दलितों का नंबर। अब मोहित पांडे, यही विपक्ष लगातार सवाल कर रहा है। विपक्ष लगातार कह रहा है कि आप पहले मुसलमानों को, यादवों को, दलितों को, ओबीसी को टारगेट करते रहे और अब आप पांडे तक पहुंच गए हैं। मुझे एक और घटना भी याद आती है, इसी तरीके से लखनऊ में एक भी एक और बड़ी वारदात हुई थी। सोचिए कि किस तरीके से लगातार उत्तर प्रदेश की पुलिस लगातार वह ऐसे सवालों के घेरे में घिरती जा रही है। किसी दिन अगर सरकार बदलेगी तो क्या फिर इन चीजों की जब पड़ताल होगी तो ये जो पुलिस वाले हैं या जो पुलिस का आज जो तौर तरीका है, रवैया है, क्या तब नहीं नपेंगे? या फिर अपनी साख बचाने के लिए पुलिस को बचाते रहेंगे? सवाल बहुत सारे हैं, क्योंकि यहां पर केवल पुलिस के ऊपर ही सवाल नहीं है, यहां पर सवाल सरकार पर भी है। क्योंकि अगर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के अंदर अगर यह सब कुछ हो रहा है तो योगी आदित्यनाथ किस बात के लिए मुख्यमंत्री बनकर के बैठे हुए हैं? अगर उनका इकबाल इतना भी नहीं है कि इंसाफ पुलिस को करना है, पुलिस को लोगों के साथ में इंसानियत के साथ में पेश आना है, अगर वो अपनी पुलिस को इतनी बात भी नहीं सिखा पाए हैं और अपनी नाक के नीचे इतनी बात का पालन भी नहीं करवा पा रहे हैं, तो फिर क्या योगी आदित्यनाथ से सवाल नहीं होने चाहिए? आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइए। इस वीडियो को शेयर कीजिए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।